Hello friends, welcome to wifistudy, changing the way of learning. स्वागत है आप सभी का इंडिया के number one study channel wifistudy में। Now wifistudy is a part of Unacademy group. Friend दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं और मैं Deepak Tirthyani एक बार फिर से लेकर हाजिर हूं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया शानदार धमाकेदार session लेकर गाइस, जो कि आर या पार जान लगा दो या जाने दो session के रूप में होता है। डेली सुबह सवा दस बजे wifistudy YouTube channel पर group d और ntpc के लिए। तो सभी लोग तैयार हैं, सभी लोगों को वॉइस वगैरह एकदम क्लियर आ रही है, बढ़िया तरीके से फटाफट से थम्स अप करके बता दो एक बार कि यस सर, वॉइस वगैरह एकदम बढ़िया है, शानदार तरीके से सुनाई दे रहा है, बहुत ही मजेदार क्लास होने वाली। ठीक है भाई, क्लियर है? चलिए चालू करें फटाफट से। बहुत बढ़िया, सभी लोग थम्स अप कर देंगे, सभी लोग लाइक कर देंगे भाई, session को एक बार शेयर कर देंगे बढ़िया दबा के। चलिए शुरुआत करते हैं एक शानदार से मोटिवेशनल कोट के साथ में। लक्ष्य, लक्ष्य एक होता है और रास्ते अनेक। लक्ष्य एक होता है और रास्ते अनेक। कभी रास्ता बंद हो जाए तो रास्ता बदलो, लक्ष्य नहीं, है ना। लक्ष्य तो एक ही होता है पर रास्ते अनेक होते हैं। कभी एक रास्ता बंद हो जाए तो रास्ते बदल लो, परंतु लक्ष्य मत छोड़ो, लक्ष्य हमेशा वही रखो। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं, आगे की ओर बढ़ते हैं। और दोस्तों टेन टॉपिक फिफ्टी क्वेश्चन का session Unacademy लर्निंग ऐप पर बिल्कुल फ्री होता है एसएससी नॉन टेक्निकल कैटेगरी के अंदर, तो आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री क्लास होती है Unacademy लर्निंग ऐप पर रात को नौ बजे, तो आप लोग इस क्लास का जरूर लाभ उठाएं और फटाफट से अपना सिलेक्शन जो है सुनिश्चित कर लें। ठीक है, रात को नौ बजे नाइन पी एम। चलिए, इसके अलावा दोस्तों दीपक कुमार तीर्थयानी के नाम से आप लोग Unacademy पर प्रोफाइल को फॉलो कर सकते हैं। फॉलो करेंगे तो शानदार तरीके से दोस्तों आप लोगों को क्या मिलेगा, कंप्लीट कोर्स मिलेगा, टेस्ट सीरीज मिलेगा, प्रीवियस ईयर पेपर के क्वेश्चंस मिलेंगे, मजा आ जाएगा टेन परसेंट डिस्काउंट के साथ में। चलिए इसे ज्वाइन कर लीजिएगा और फटाफट से पहले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। एकदम ताबड़तोड़ session ये है, तो ताबड़तोड़ तरीके से आंसर्स आने चाहिए। ठीक है भाई, चलिए पहला क्वेश्चन, न्यूनतम कितनी सीधी रेखाओं की आवश्यकता होगी? इस आकृति को बनाने के लिए न्यूनतम कितनी सीधी रेखाओं की आवश्यकता होगी? तीन तो ये हो गई है ना, ध्यान से देखिए, ये एक, ये दो, ये तीन, तीन के बाद ये चार, ये पांच, पांच के बाद ये छह, ये सात, ये आठ, ये नौ, ये दस, ग्यारह, बारह, ये हो गई तेरह, तेरह के बाद ये चौदह, ये पंद्रह, ये सोलह, ये सत्रह, टोटल कितनी हो गई? सेवनटीन। कितनी हो गई गाइस? फटाफट से एक बार थम्स अप करके बता दो। कुल कितनी रेखाएं हो गई अपने पास? सेवनटीन रेखाएं हो गई, सही है। कितनी रेखाएं हो गई? सेवनटीन। चलिए नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की तरफ। त्रिभुजों की संख्या बताइए, इसके अंदर ज्ञात करके बताइए कि कुल त्रिभुज कितने होंगे। कुल त्रिभुजों की संख्या बताइए भाई, टोटल नंबर ऑफ ट्रायंगल्स कितने होंगे। आराम से करो, कोई जल्दीबाजी नहीं होनी चाहिए, पहले जो दिखाई दे रहा है उस पर फोकस करो। एक काम करता हूँ, इस फिगर को थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ ताकि और अच्छे से आप गिन पाओ, है ना। ये लीजिए, ये लो, अब गिनो आप आराम से। टोटल ट्रायंगल देखिए कितने, देखिएगा इधर, ये बनेगा भाई। सबसे पहले सबसे पहले तो इसको देखो, यहां से बनेंगे ये वन टू, और वन और टू से मिलकर कितने हो गए? थ्री, तीन तो ये हो गए, है ना। इधर से ये वन टू, वन और टू से मिलकर ये कितने हो गए? थ्री ये हो गए, सही है। तीन और तीन कितने हो गए? छह हो गए। तीन और तीन छह, छह के बाद ध्यान से देखना, इसको देखो, यहां पर देखो आप, वन टू वन और टू से मिलकर कितने हो गए, थ्री ये हो गए, सही है। तो तीन और तीन छह और तीन तीन नौ, ऐसे ही देखना इधर, ये लो भाई, तीन तीन छह तीन तीन नौ और ये तीन चौक बारह, है ना, हो गए बारह। अब बारह के बाद देखना दोस्तों, ये जो बीच वाला शेप बन रहा है, ये शेप जो दिखाई दे रहा है आपको, ध्यान से देखो, इस शेप को देखिएगा आप अच्छे से, इस शेप को आप अच्छे से देखना। वन टू थ्री फोर, चार से मिलकर कितने हो जाएंगे, आठ, बारह और आठ कितने हो गए, बीस, बीस हो गए। बीस के बाद ये ट्रायंगल, इक्कीस, बाईस, तेईस और ये चौबीस। Twenty four is the correct answer. कितना हो गया, ट्वेंटी फोर। चलिए नेक्स्ट, अगला प्रश्न करिए। सभी मशीनें शोर करती हैं, कुछ मशीनें शोर करती हैं, कोई भी मशीन शोर नहीं करती है, कुछ मशीनें शोर नहीं करती। देखिए अगर मशीन है तो वो शोर करेगी ही करेगी, ये तो आप हंड्रेड परसेंट मान लो, है ना। वो बोल रहा है कि सभी मशीनें शोर करती हैं, बताओ आप, क्या दुनिया की सारी मशीनें शोर करती हैं क्या? सारी नहीं करेंगी, कुछ तो करेंगे, बताइए भाई। सारी नहीं करेंगी लेकिन कुछ तो करेगी, मानते हो आप? तो सभी मशीनें शोर करती हैं ये तो असत्य है, कुछ मशीनें शोर करती हैं ये तो सही है, सही है। कोई भी मशीन शोर नहीं करती ये भी गलत हो गया। कुछ मशीनें शोर नहीं करती है ये अपन कह सकते हैं। कुछ मशीनें शोर करती हैं तो कुछ मशीनें शोर नहीं करती हैं। तो सत्य वाला कौन सा होगा? Second and third, second and third. चलिए नेक्स्ट, अगला देखिए।
आठ चार दो सोलह लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है? आठ चार दो सोलह, आठ चार दो क्या लिखा हुआ है? सोलह। आठ प्लस चार इंटू दो, ये सोलह हो, सही है। अगर इनके अंदर प्लस और मल्टीप्लाई वाला साइन लगा दें, ये दोनों साइन लगा दें अगर बीच में, तो ये सोलह हो जाएगा। चलिएगा नेक्स्ट, अगला प्रश्न दोस्तों बना के ये फटाफट से। चौरासी तेरह तेरह की वैल्यू आठ लिखी हुई, क्या लिखा हुआ है? एटी फोर इंटू थर्टीन, इसकी वैल्यू एट लिखी हुई। आगे थर्टी सेवन इंटू थर्टीन, इसकी वैल्यू सिक्स लिखी हुई। तो बताइए छप्पन इंटू बाईस की वैल्यू को क्या लिखा जाएगा? देखिए अगर आठ प्लस चार आप कर दें और वन प्लस थ्री एड कर दें, बारह में से चार गया तो आठ। नेक्स्ट आगे देखो, तीन प्लस सात माइनस एक प्लस तीन, दस माइनस चार कितना हो गया? छः। छप्पन इंटू बाईस, पाँच प्लस छः माइनस दो प्लस दो, ग्यारह माइनस चार बराबर कितना हो गया? सात। चलो नेक्स्ट देखो, प्लस का अर्थ है विभाजन, मल्टीप्लाई का अर्थ है माइनस, डिवाइड का अर्थ है गुणा, माइनस का अर्थ है जोड़, मल्टीप्लाई का अर्थ है माइनस। तीन से नौ कट गया तीन बार, तीन चौक बारह, बारह और आठ बीस, बीस में से दो गया तो अठारह। चलिए नेक्स्ट बनाइए। देखिए ये तो साफ साफ दिख रहा है, एक का स्क्वायर दो का क्यूब, दो का स्क्वायर तीन का क्यूब, फिर तीन का स्क्वायर चार का क्यूब, चौसठ। साढ़े पांच बजे घड़ी के घंटे और मिनट के कांटों के बीच का मध्य छोटा कोण ज्ञात कीजिए। फॉर्मूला आप सभी लोग जानते हैं, ग्यारह बटा दो into minute minus thirty into R, ये फॉर्मूला होता है ना। तो देखना है ग्यारह बटा दो मिनट की वैल्यू तीस माइनस थर्टी इंटू are की वैल्यू है फाइव, दो से तीस कट गया पंद्रह बार, एक सौ पैंसठ माइनस एक सौ पचास कितना हो गया पंद्रह डिग्री।
कितना हो गया भाई? पंद्रह डिग्री। चलिए नेक्स्ट देखना इधर, देखिए तो ये साफ साफ दिख रहा है B A C B A C B A C B A C B A C B A C double C B A, क्या बनेगा? डबल सी बी ए। चलिए नेक्स्ट देखिए, देखिए ए और बी के घर उत्तर दक्षिण की ओर जाती हुई सड़क, ये उत्तर दक्षिण की ओर जाती हुई सड़क है, एक दूसरे के आमने सामने स्थित है, जिसमें ए का घर तो पश्चिम पर और बी का घर पूर्व पर है। ए का घर पश्चिम की ओर, ए अपने घर से बाहर आता है, बाएं मुड़ता है, ए अपने घर से बाहर आया और बाएं मुड़ता है और पांच किलोमीटर की यात्रा करता है, ये मान लो पांच किलोमीटर, ठीक है। फिर अब यात्रा करता है, दाएं मुड़ता है और डी के घर के सामने तक पांच किलोमीटर की यात्रा करता है। किधर मुड़ता है? दाएं मुड़ता है और डी के घर के सामने तक पांच किलोमीटर चलता है ना। बी बिल्कुल वैसा ही करता है और सी के घर के सामने पहुंच जाता है। एक दूसरे के आमने सामने स्थित हो गए बी के, बी बिल्कुल वैसा ही करता है और सी, बी भी क्या करता है? बाईं तरफ मुड़ता है। बी बाईं तरफ मुड़ा, पांच किलोमीटर की यात्रा करी, फिर दाईं ओर मुड़कर सी पर पहुंच जाता है। सही है, सेम वैसा ही। तो कौन सा कथन सही है? सी और डी एक ही सड़क पर रहते हैं, बिल्कुल गलत। C's house faces south, C के हाउस का फेस जो है वो साउथ की तरफ है, ये भी नहीं कह सकते। Houses of C and D are less than twenty kilometre apart, उन दोनों का घर बीस किलोमीटर से कम दूरी पर है। हाँ ये कह सकते हो आप, ये जरूर कह सकते हो आप कि दोनों का घर बीस किलोमीटर से कम दूरी पर है, ये बात सही है, क्योंकि ये पांच ये पांच तो ये आएगा पांच रूट दो, ये पांच ये पांच तो ये भी आएगा पांच रूट दो, तो पांच और पांच दस रूट दो हो गया है। तो पाँच रूट दो प्लस पाँच रूट दो दस रूट दो, दस रूट दो की वैल्यू लेस देन ट्वेंटी है। दस रूट दो की वैल्यू क्या है, लेस देन ट्वेंटी, ये बात सही। चलिए नेक्स्ट अगला देखिए, बी के बाद सी डी, अब यहाँ पे भी हो रहा है ई के बाद एफ जी प्लस टू, तो पर यहाँ आगे हो रहा है एच आई प्लस टू, तो डी के बाद ई एफ होना चाहिए था, डी के बाद क्या होना चाहिए था, प्लस टू करें तो ई एफ, ई के बाद एफ जी, तो जी के बाद H I plus two, H के बाद आई जे, तो जे के बाद के एल होना चाहिए था, तो F I L is the correct answer. क्या आंसर बनेगा, एफ आई एल। ये सीरीज अलग है यहाँ तक और वो सीरीज अलग है, सही है। चलिए नेक्स्ट देखिए, ये minus one minus minus one, तो यहाँ पर डी आना चाहिए लास्ट में, लास्ट में डी एक ही ऑप्शन में आ रहा है, C D is the correct answer. क्या आ जाएगा, सी डी, क्योंकि यहाँ पर देखिए क्या चल रहा है, ऐसा लग रहा है वी से T minus two minus two minus two, तो माइनस टू करेंगे तो सी डी तो नहीं आएगा भाई। ध्यान से देखें आप, यहाँ पे चल रहा है minus two minus two minus two, तो माइनस टू करेंगे तो सही नहीं है, ही नहीं, यहाँ पर तो दिया ही नहीं एन, ठीक है, यहाँ क्वेश्चन मार्क मान लो तो ये एन हो गया और उससे पहले डी, तो डी एन हमारा आंसर, हमारा आंसर क्या बनेगा, डी एन। चलिए नेक्स्ट, अगला बनाइए दोस्तों फटाफट से बनाइए। देखिए कभी कभी इस तरीके के प्रश्न जो होते हैं ना, ये मैथ्स के प्रश्न बन जाते हैं। जैसे 4.3 क्या दे रखा है, 4.3 दे रखा है, क्लियर है। अब अगर आप पॉइंट हटाएंगे तो नीचे क्या आएगा, 10, 43 अपॉन 10, सही है। लेकिन अगर आप देखें इसका भी अगर आप बनाना चाहें 4.3 रेशो 10 समानुपात एट रेशो इसको एक्स मान लो, तो ये क्या बनेगा 4.3 upon ten equal to eight upon x, ये पॉइंट हट गया तो जीरो, तो बनेगा 43x equal to eight hundred, तो x की वैल्यू 800 अपॉन 43, यानी कितना आ जाएगा 18.6। पॉइंटों में तो एक ही आ रहा है ना, कितना आ रहा है 18.6। चलिए नेक्स्ट बनाइए, do fast. T O U R, दोस्तों देखिएगा इधर टी ओ यू आर की वैल्यू दे रखी है 1 2 3 4, है ना। क्लियर की वैल्यू देखिए क्या दे रखी है 5 6 7 8 4। स्पेयर 9084, चेक कर लेते हैं इसको, पेयर की वैल्यू होगी मेरे हिसाब से 9084, ठीक है कोई बात नहीं, हमें तो केयर की वैल्यू चाहिए, सी ए आर ई, तो सी की वैल्यू 5, ए की वैल्यू 8, आर की वैल्यू 4, ई की वैल्यू 7, 5847, ये आपका आंसर है 5847। यहाँ पे 7 है लास्ट में, ठीक है, इसको सही कर लेना, यहाँ पे लास्ट में क्या है 7। चलिए देखिए कैलेंडर को कैसे लिखा हुआ है, C A L A N D E R, calendar, क्या लिखा हुआ है कैलेंडर को, C L A N, C L A N A E D E D और यहाँ क्या बन रहा है आर। तो देखना इसको, ये C L A N A E D और ये आर, सर्कुलर, सर्कुलर का देखो क्या बनेगा, ये C R I U C A L और ये आर, ठीक है। तो क्या बना, C R I U C A L R. चलिए नेक्स्ट देखिए, ए क्यू का पुत्र है, क्यू और वाई बहनें हैं, वाई की माँ जेड है, वाई की माँ कौन है, जेड है, जेड पी, पी जेड का पुत्र है, पी किसका पुत्र है, जेड का पुत्र, बताइए। तो पी ए का मामा है, बिल्कुल, मम्मी का भाई कौन हो गया, मामा, पी ए का मामा है। ए को ई के नीचे रखा जाता है, सी को डी के ऊपर रखा जाता है, बी को ए के नीचे रखा जाता है, डी को ई के ऊपर और सी को डी के भी ऊपर। तो मेज के तल को कौन स्पर्श करता है, बी, बी मेज के तल को स्पर्श करता है। चलिए नेक्स्ट आगे लिखिए, ग्यारह सात इकतीस बनाइए जी, बिल्कुल one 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 minus कर दो, बिल्कुल सही कहा आपने, ठीक है। इसमें से माइनस वन कर दोगे तो ग्यारह, माइनस टू कर दो तो सेवन, माइनस थ्री कर दोगे तो थ्री बचेगा, माइनस फोर कर दोगे तो वन बचेगा, सही है। तो ऐसे ही नाइस के लिए देख लेना, ये फोर्टीन पे आता है, ये नौ पे, ये तीन पे, ये पाँच पे। इसमें से minus one, minus two, minus three, minus four, minus one करेंगे तो एम, एम मतलब कि थर्टीन, यहाँ पे सेवन, यहाँ पे जीरो और यहाँ पे one, thirteen seven zero one.
चलिए नेक्स्ट, यहाँ पे हो रहा है प्लस फोर, इधर भी हो रहा है प्लस फोर, यहाँ भी हो रहा है प्लस फोर, यहाँ भी हो रहा है प्लस फोर, यहाँ पे प्लस फोर, यहाँ पे प्लस फोर, अगले में भी प्लस फोर प्लस फोर कर लो, करो क्या बनेगा? प्लस फोर प्लस फोर वाला सीक्वेंस आना चाहिए जी बिल्कुल। एक्स के बाद वाई जेड ए आप बनाओगे, अभी तो मैं बोल रहा हूँ कि देखिए इधर सही नहीं है। पहले वाले को देखें तो माइनस फिफ्टीन हो रहा है, फिर यहाँ पर देखें ए से आप सीधा चले गए बारह पे, ए से सीधा कहाँ पे चले गए आप बारह पे। सोचिए आप एक बार, एल बारह पर है, जेड से अगर उल्टा चलोगे आप, है ना, ए से एल की तरफ चलोगे तो भी कितना होगा माइनस पंद्रह। फिर आप माइनस पंद्रह जाओगे तो आएगा एक्स, टी से ई माइनस पंद्रह, ई से पी माइनस पंद्रह, फिर पी माइनस पंद्रह, सोलह में से पंद्रह जाएगा तो एक, एक पे आता है ए, तो ये आ जाएगा एक्स ए और ई। बहुत ही प्यारा प्रश्न, सभी के अंदर माइनस पंद्रह वाला सीक्वेंस चल रहा है। ए का Z B Y C X, तो अगला तो आ ही जाएगा डी डब्ल्यू, ये तो डायरेक्टली कर लोगे भाई, इसमें तो आपको आपत्ति नहीं होगी ज़्यादा, है ना। इस प्रश्न में बताइए, इस प्रश्न को करके बताइए, न्यूनतम सीधी रेखाएं पूछिए। सीधी रेखाएं का मतलब समझ रहे हो, एक दो तीन चार सीधी रेखा, पाँच छः सात ये आठ, ये नौ, ये दस, ये ग्यारह, कितना आएगा इलेवन। चलो नेक्स्ट, ये बन रहा है डबल एक्स वाई जेड, फिर बनेगा यहां से भी बनेगा डबल एक्स वाई जेड, ये Q, Q dash X T, Q dash X T. तो पहले तो आंसर बनेगा X dash X X Y Q dash.
X S double X Y Q S, ठीक है। So B option is the correct answer. चलिए नेक्स्ट, अगला प्रश्न करके बताइए दोस्तों फटाफट से। देखिए एक का स्क्वायर, पांच का स्क्वायर, फिर उन्नीस, तो मेरे हिसाब से तो ग्यारह आना चाहिए, ग्यारह का स्क्वायर आना चाहिए था। बताओ क्यों? देखो यहाँ पे चार, यहाँ पे छः, यहाँ पे कितना हो जाता आठ, तो अगले वाले में दस कर देते है ना, तो उन्नीस और दस उनतीस, उनतीस का स्क्वायर है, फिर बारह जोड़ देते तो आ जाता इकतालीस, इकतालीस का स्क्वायर, सही है नहीं? तो चलो भाई यहाँ पे कितना आ जाएगा एक सौ इक्कीस, यानी कि ग्यारह का स्क्वायर। चलिएगा नेक्स्ट, अगला प्रश्न करिए, बनाइए। Do fast guys, do fast, बहुत बढ़िया, लाजवाब, शानदार। फटाफट से शेयर कर दीजिए, एक बार लाइक कर दीजिए session को और तुरंत प्रभाव से बताइए। चार छात्र उत्तर की ओर मुंह करके एक बेंच पर बैठे हैं। सरिता रमन के बाईं ओर बैठी है, मनीष रमन के दाईं ओर। सरिता के लिए तो क्या, सरिता के लिए क्या बोला गया है? सरिता रमन के तो बाएं ओर, मनीष रमन के दाएं ओर, राकेश रमन और मनीष के बीच में। राकेश देखना इधर, सरिता रमन के बाएं ओर, मनीष रमन के दाएं ओर, और राकेश, ठीक है, इस तरीके से राकेश रमन और मनीष के बीच बैठा है। बेंच के बाईं ओर से दूसरे स्थान पर कौन है? बेंच के बाईं ओर से दूसरे स्थान पर है रमन। बेंच के बाईं ओर से दूसरे स्थान पर है रमन। बनाइए, एक संयुक्त परिवार में पिता माता, तीन विवाहित पुत्र, Male female, male female, male female, तीन विवाहित पुत्रों और एक अविवाहित पुत्री, वन डॉटर। बेटों में से दो के दो दो बेटियां और एक का एक बेटा है, टू गर्ल्स, टू गर्ल्स और एक का एक बेटा है, एक का सन। परिवार में कितनी महिला सदस्य? महिला सदस्य देखिए, दो दो चार पाँच छः सात आठ और एक नौ। परिवार में नौ महिला सदस्य। कितनी महिला है? नौ महिला, नाइन फीमेल्स। बनाओ भाई, जोड़ बाकी गुणा भाग तो आप कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं। इसको करके बताओ। All papers are stationery, some paper are book, some stationery are paper, some stationery are paper, no stationery is paper. एक तरफ तो बोल रहे हैं सम स्टेशनरी आर पेपर, दूसरी तरफ बोल रहे हैं no stationery is paper, no book is stationery, some book are paper. First and fourth column क्या बनेगा? First and fourth. चलिए नेक्स्ट देखिए, 735 और 612 में गैप देखें तो प्लस 123 का गैप, तो 776 में प्लस 123 जोड़ें अगर, अच्छा माइनस है ना, सॉरी माइनस का गैप है, कितना होगा? तीन सौ तिरपन। बिल्कुल गलत है भैया, दुग्ध उत्पादन में तो भारत नंबर वन है, ये तो बिल्कुल गलत है। पशुपालक गरीब हैं, ये भी गलत है। नेक्स्ट, तो एक जनवरी बोला है भाई उसने, एक जनवरी 2013 के लिए बोला गया है कि वेनसडे है, है ना दोस्तों। ये बोल रहा है कि 31 दिसंबर 2013, एक सामान्य वर्ष जिस वार को प्रारंभ होता है उसी वार को समाप्त होता है। तो वेनसडे को प्रारंभ हुआ है, वेनसडे को ही खत्म होगा। एक लीप वर्ष होता तो एक दिन बाद समाप्त होता, ठीक है। तो 30 धमाकेदार प्रश्न किए आपने, 30 में से स्कोर क्या रहा दोस्तों, ये आप लोग मुझे जरूर बताएं तुरंत प्रभाव से, फटाफट से। क्या स्कोर रहा आपका 30 में से, फटाफट से जल्दी से कमेंट करके बता दो कि 30 में से आप लोगों का क्या स्कोर रहा। अगर 28 तक पहुंचे हो तो बहुत ही बढ़िया है, 30 तक पहुंचे हो तो सुपर, ठीक है। लेकिन अगर आपका स्कोर 24, 25, 23 है तो भैया बहुत मेहनत करनी, ठीक है, ध्यान रख लेना पहले। साथ ही साथ Unacademy पर नया बैच हो गया है चालू और 13 तारीख से शानदार बेहतरीन बैच चालू हो रहा है। तो सभी को सबसे पहले तो नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। आपका जीवन मस्त मंगलमय और इसी तरीके से आगे बढ़ता हुआ निकले। माता रानी की कृपा हमेशा आप पर बनी रहे, आपके परिवार पर बनी रहे, आप ऐसे ही स्वस्थ रहें, खुश रहें और हमेशा खेलते रहें, मुस्कुराते रहें, है ना। बस मस्त तरीके से मेहनत करो, अपने आप में कोई कमी मत रखो। बैच फिर से चालू हो गया, मैंने आपको बता दिया है, है ना, कि 13 तारीख से एक नया बैच स्टार्ट हो रहा है और इसमें आपको प्रीवियस बैचेस की क्लासेस भी मिलेगी, तो तैयार हो जाना। 13 अक्टूबर से नया बैच स्टार्ट हो रहा है। Complete course test series previous year paper के क्वेश्चंस के साथ में आप लोग इसे ज्वाइन कर सकते हैं Unacademy लर्निंग ऐप पर। जिन बच्चों ने अभी तक session को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, शेयर नहीं किया तो शेयर कर दो, और अगर चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन प्रेस कर लो ताकि नोटिफिकेशंस मिलते रहे। पीडीएफ नीचे कमेंट, पीडीएफ का लिंक जो है नीचे कमेंट बॉक्स में पिन कर दिया जाएगा, वहां पर आप लोग क्लिक करके डाउनलोड कर लेंगे। Thank you so much guys, एक बार फिर से happy Navratri to all of you. Bye bye, take care, love you all, have a nice day.